Hlo Dosto, welcome to daily one question practice series for CSIR NET LIFESCIENCE 2023। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज की इस वीडियो में हम कौन से क्वेश्चन को प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो देखिएगा आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन आया हुआ है वो क्वेश्चन है ओके मॉलिक्यूलर बायोलॉजी से है और वो भी ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर वाला जो कॉन्सेप्ट है वहां से आया हुआ है। ठीक है, तो क्वेश्चन हमसे पूछा है कि यहाँ पर आपको दो कॉलम दिए हुए हैं, कॉलम वन और कॉलम टू। कॉलम वन के अंदर आपको यहाँ कुछ ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर का नाम दिया हुआ है और यहाँ पर उनकी कुछ प्रॉपर्टीज दी हुई है। आपको मैच करके बताना है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही है। ठीक है, तो जैसे कि हम इस सीरीज में कर रहे हैं, पहले हमने क्वेश्चन रीड कर लिया है, अब हम इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे और फिर से अपने क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन हमें समझ आ गया है कि ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर से आया हुआ है, यानी कि ट्रांसक्रिप्शन का जो टॉपिक है वहां से आया हुआ है। ठीक है, चलिए तो देखते हैं। देखो जैसे कि मेरे पास अगर एक डीएनए की मैं बात करती हूं, हमें पता है कि ये हमारे पास एक डीएनए होता है। डीएनए के बाद यहां पर होता है ट्रांसक्रिप्शन जिससे बनता है आरएनए। ठीक है, और फिर यहां होता है ट्रांसलेशन जिससे बनता है हमारा प्रोटीन। ठीक है, जिससे बनता है प्रोटीन। तो ये है ट्रांसलेशन और ये है ट्रांसक्रिप्शन, ये है ट्रांसक्रिप्शन। ठीक है, तो देखो यहाँ ट्रांसक्रिप्शन होने के लिए कुछ फैक्टर होते हैं जिनको बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर, जो हेल्प करते हैं ट्रांसक्रिप्शन करने में। वो कैसे हेल्प करते हैं, मान के चलो मेरे पास ये ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है, अब ये फैक्टर आकर यहां पर बाइंड हो जाता है। मान के चलो डीएनए के इस पोर्शन का ट्रांसक्रिप्शन होना है, इस पोर्शन का आरएनए बनना है, तो ये फैक्टर यहां पर आकर बाइंड हो जाता है, जिसके कारण फिर ये ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट होकर हमें आरएनए मिलता है। ठीक है, तो अभी आप समझे कि ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर का क्या काम होता है। तो अभी हम बात करते हैं कि ये जो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है इसके पास क्या कुछ होता है। तो यहां मैंने एक कॉमन स्ट्रक्चर लगाई है, मतलब एक पर्टिकुलर ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर के लिए नहीं है, सभी के लिए है। तो सभी के पास ये डोमेन हो सकते हैं। एक देखो एन टर्मिनस होता है, एक मिनट रुकिएगा, ओके, एक होता है एन टर्मिनस और एक होता है सी टर्मिनस। अच्छा, ये जो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है ये है क्या, प्रोटीन होते हैं। ठीक है, प्रोटीन से बने होते हैं ये ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर। हम सभी जानते हैं प्रोटीन के पास दो एंड होते हैं, एक एन टर्मिनस और एक सी टर्मिनस। तो यहां पर भी सेम ऐसा ही होगा। अब इस प्रोटीन के पास कई सारे डोमेन हो सकते हैं, जैसे कि सबसे मेन इंपॉर्टेंट है डीएनए बाइंडिंग डोमेन, यानी ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर का वो पार्ट जो बेसिकली जाकर डीएनए से बाइंड होता है उसको कहा जाता है डीएनए बाइंडिंग डोमेन। अब देखो ये जो डीएनए बाइंडिंग डोमेन है ये क्या है, ये अल्फा हेलिक्स हो सकता है जो रिकॉग्नाइज करता है स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस को, और फिर वहां पर mainly located in the major groove, यानी कि ये जो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर का ये डीएनए बाइंडिंग डोमेन जो होता है इसका काम है कि डीएनए के उस सीक्वेंस को रिकॉग्नाइज करना जिसका उसे ट्रांसक्रिप्शन करना है, साथ साथ वहां पर जाकर बाइंड हो जाने का काम होता है डीएनए बाइंडिंग डोमेन का। ठीक है, इसके बाद आता है ट्रांस एक्टिवेशन डोमेन। अब इस डोमेन का काम क्या है, interact with the RNA polymerase second. हमें पता है कि ट्रांसक्रिप्शन करने के लिए जो एंजाइम होता है that is RNA polymerase second.
अब इस ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर के पास एक साइट वो भी होती है जिसको कहा जाता है ट्रांस एक्टिवेशन डोमेन, जो जाकर बाइंड होता है उस एंजाइम से, यानी इस फैक्टर की वो साइट किससे बाइंड होगी, उस एंजाइम से जो कि ट्रांसक्रिप्शन करेगा, ठीक है। इसके बाद होता है डाइमराइजेशन डोमेन। ये किसी के अंदर हो भी सकता है, नहीं भी। ये किस लिए होता है, कुछ ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर ऐसे होते हैं जो अपने होमोडाइमर की फॉर्म में बाइंड करते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो हेट्रोडाइमर की फॉर्म में बाइंड करते हैं। यानी कि यहां पर मैंने एक ड्रॉ किया है तो ऐसा होता है कि कुछ इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा है, एक मिनट, हम्म, तो कुछ इस तरीके से बाइंड होते हैं होमोडाइमर की फॉर्म में, कुछ ऐसे भी होते हैं कि एक ऐसा है तो एक ऐसा हो सकता है। तो यानी ये जो डाइमराइजेशन कराता है इस साइट के लिए, इसको कहा जाता है यहाँ पर डाइमराइजेशन डोमेन, जो कि क्या करता है, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर को bind to DNA as homodimer और हेट्रोडाइमर, ठीक है। इसके बाद जो लास्ट है लिगेंड बाइंडिंग साइट। अब ये जो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है इनका भी होता है कि कब ये एक्टिव होंगे कब ये इनएक्टिव होंगे, यानी जब ये एक्टिव होते हैं तब ये आगे जाकर डीएनए को एक्टिव कर देते हैं, जब ये इनएक्टिव होते हैं तो किसी को भी एक्टिव नहीं करते। तो कुछ लिगेंड्स होते हैं जो इन पर आकर बाइंड हो जाते हैं, फिर ये एक्टिव होते हैं, फिर ये डीएनए को एक्टिव करते हैं। जैसे देखो यहाँ पर ये ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है, इसकी एक साइट ऐसी भी है जिस पर आकर लिगेंड बाइंड करता है, जैसे ही ये बाइंड कर जाता है तो ये एक्टिव हो जाता है, फिर ये यहाँ पर बाइंड कर लेता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि इसके बाइंडिंग से ये इनएक्टिव भी हो जाता है। तो ये जो बाइंडिंग है जिससे आकर लिगेंड, लिगेंड ने बाइंड किया है, इसको बोलते हैं लिगेंड बाइंडिंग डोमेन। तो ठीक है, ये है ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर के कुछ डोमेन्स जो मैंने आपको बता दिए हैं। अब क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा है, क्वेश्चन में हमसे पूछा है डीएनए बाइंडिंग डोमेन के बारे में। कुछ ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर के नाम दिए हैं और फिर आपसे पूछा है कि उनका जो डीएनए बाइंडिंग डोमेन है वो कैसा होता है, ठीक है। चलिए तो देख लेते हैं। यहां पर सबसे बात पहले बात करती हूं मैं क्रो की, यानी कि ये क्रो क्या है, एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है जो ट्रांसक्रिप्शन में हेल्प करता है ऑब्वियसली। उसका जो डीएनए बाइंडिंग डोमेन होता है वो कैसा है, वो इस तरीके से होता है, यानी कि अल्फा हेलिक्स है, फिर टर्न है और फिर क्या है, अल्फा हेलिक्स है। याद रखना है क्रो जो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है उसका जो डीएनए बाइंडिंग डोमेन होता है वो ऐसा है, यानी अल्फा हेलिक्स है, फिर टर्न है और फिर अल्फा हेलिक्स है। अगर ये बात समझ आई है तो देखो यहां पर जो डी है उसमें लिखा है क्रो, तो क्रो कौन सा होगा बताइए, हेलिक्स टर्न हेलिक्स, यानी डी का हमारा कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, फर्स्ट। तो डी का फर्स्ट यहां कहां पर दिया है, केवल एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, वो भी फोर्थ है, तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ। ठीक है, चलिए और देख लेते हैं। इसके बाद जो मायोजिन मायोजाइन डी होता है, मायोजाइन डी जो है इसको शॉर्ट में मायो डी भी बोलते हैं, इसका जो डीएनए बाइंडिंग डोमेन है वो होता है हेलिक्स, फिर लूप और फिर हेलिक्स, यानी एच एल एच होता है किसका, मायो डी का। एक बार चलिए देख लेते हैं। तो यहां पर मायो डी बी में है और हेलिक्स लूप हेलिक्स थर्ड है, तो बी का हमारा क्या हो जाएगा, थर्ड, बी का थर्ड भी यहां पर दिया हुआ है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
इसके बाद आया हुआ है फोस और जून। इनमें क्या होता है, उनका जो डीएनए बाइंडिंग डोमेन है वो जीपर लाइक होता है। जीपर आपको पता है चेन जो होती है इस तरीके से होता है जीपर लाइक, और उसमें इसके कुछ कहीं कहीं पार्ट पर क्या होता है, ल्यूसीन प्रेजेंट होता है। तो इसलिए इसका जो डीएनए बाइंडिंग डोमेन है उसको कहा जाता है ल्यूसीन जीपर। किसका, फोस का और जून का। तो एक बार देखो यहाँ पर लिखा है क्या, यस जून आया हुआ है, जो कि हमने अभी देखा है क्या होता है, ल्यूसीन जीपर होता है, यानी सी का क्या है, फोर्थ है, तो सी का फोर्थ यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद देखो यहाँ पर है ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर थर्ड ए, इसका जो डीएनए बाइंडिंग डोमेन होता है उसके पास क्या होता है, जिंक प्रेजेंट होता है, ठीक है, जिंक प्रेजेंट होता है, और ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होती है, तो इसलिए जो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर थर्ड है उसका क्या होता है, ल्यूसिन जिपर होता है। नहीं नहीं नहीं, इसका जिंक फिंगर होता है, अभी देखा हमने जिंक फिंगर होता है ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर थर्ड ए का, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, फर्स्ट का हो जाएगा सेकंड, फर्स्ट का क्या हो जाएगा सेकंड, तो यहाँ फर्स्ट का सेकंड ही दिया हुआ है, तो हमारा fourth will be the right answer for this question, ठीक है। अभी भी अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। Till then bye bye, take care.